नमस्कार, Social Samvad में स्वागत है। और छठे चरण का जो वोटिंग का दिन था पाँच बजे ख़त्म हो गया है। जमशेदपुर, रांची, गिरिडीह और धनबाद में आज वोटिंग समाप्त हो गया है। और बात हम जमशेदपुर के करें तो ओवरऑल पैंसठ प्रतिशत के लगभग में वोटिंग मतदान हुआ है और सबसे ज़्यादा बहरागोड़ा में पाँच बजे तक सत्तर जो है सत्तर <clears throat> पॉइंट पच्चीस प्रतिशत मतदान हुआ। वहीं घाटशिला में अड़सठ के आसपास में है और पोटका में भी आपका इकसठ पॉइंट अठारह हुआ, अठारह प्रतिशत के हुआ है। वहीं जुगसलाई में आपका संतावन हुआ है। वहीं जमशेदपुर आपका पूर्वी में सबसे कम सैंतालीस परसेंट हुआ है और जमशेदपुर पश्चिमी में आपका अड़तालीस प्रतिशत। ये मतदान पाँच बजे तक है। हालांकि कुछ लोग जो लाइन में लगे हुए हैं उनकी वोटिंग हो रही है, तो ये आंकड़ा आते आते सात और आठ के रात बजेंगे। लेकिन ओवरऑल अभी पचहत्तर पैंसठ प्रतिशत जमशेदपुर लोकसभा में वोटिंग हुआ है। सबसे ज़्यादा गांव में वोटिंग हुए हैं, शहरों में जो है कम हुआ है। शहरों में पचास प्रतिशत के कुछ पूर्वी पूर्वी और पश्चिमी मिलाकर चले तो पचास प्रतिशत से नीचे है, अड़तालीस और उनचास के आसपास में है। तो लेकिन अब ये जो ट्रेंड समझना होगा कि आखिर ये वोटिंग प्रतिशत जो है गाँव में अगर बढ़े हैं तो इसका फ़ायदा किसको होगा, क्या जेएमएम को फ़ायदा मिलने वाला है, अगर शहर में कम है तो क्या बीजेपी का नुकसान है, ये सारी चीज़ एनालिसिस होगी। ये तो चार जून को पता चलेगा कि, कि वोटिंग प्रतिशत बढ़ा है तो किसके लिए फ़ायदा है, किसके लिए नुकसान है। लेकिन दिन भर जो प्रतिक्रिया रही है मिली जुली रही है। आप किसी के लिए भी ये नहीं कह सकते हैं कि ये जो है आसान होगा जीत, इसलिए कि दोनों तरफ से दोनों तरफ कहीं किस अगर शहरों में बीजेपी दिख रही थी तो गांवों में उसी तरीके से आप कह सकते हैं कि जेएमएम के भी मतदाता निकले हुए थे। तो ये चार जून को जाकर फाइनल होगा, किसी के लिए भी क्लियर कट आप ये नहीं कह सकते हैं फिलहाल। हालांकि और भी जैसे जैसे समय निकलेगा, बातचीत होगी, लोगों की प्रतिक्रिया आएगा। ये तत्कालिक ये है कि अभी जो है पैंसठ प्रतिशत के लगभग में जमशेदपुर लोकसभा में मतदान हुए हैं और ये एक दो प्रतिशत और बढ़ेगा, इसलिए कुछ बूथों पर लंबी लाइनें थी। बहरहाल सभी बूथों पर शांतिपूर्ण मतदान हुए। केवल एक घाटशिला में जो एक बूथ है जहां पर लोगों ने विरोध स्वरूप ग्रामीणों ने सड़क वहां पर नहीं बनी थी, जिसकी वजह से उन्होंने वोट नहीं किया है, जहां लास्ट में एक वोट वहां पर कास्ट गिराया गया है, बाकी लोग वहां वोट देने नहीं आए हैं। तो ये पूरा ओवरऑल यहाँ का ये रहा है। बाकी जगह से कहीं भी अशांति या इस तरह की कोई खबरें नहीं है। तो अपने सहयोगी शेष राममूर्ति के साथ शशि भूषण, Social Samvad न्यूज़ झारखंड। आपकी अपनी क्या राय है, कौन जीत रहा है, कहाँ किसका पल्ला भारी, आप कमेंट करके बता सकते हैं।